हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका my help care YouTube channel पे। दोस्तों आज आपके लिए लेकर आया हूँ पांच बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग ऐप जो कि आपके लिए काफ़ी काम का हो सकता है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आखिर ये क्या है पांच एप्लीकेशन। तो ये जो एप्लीकेशन है दोस्तों इसका नाम है पेंसिल फोटो स्केच। एक तरह का फ़ोटो एडिटर ऐप है, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मज़ेदार है। इसमें आप तरह तरह के स्केचिंग बना सकते हैं और बस एक क्लिक से ही बना सकते हैं। इसमें कैमरा का भी ऑप्शन दिया हुआ है, आप कैमरे पर क्लिक करके आप आसानी से किसी फ़ोटो को क्लिक कर सकते हैं और उसमें एडिटिंग कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसे मैंने कैमरा से ओपन किया है, लेकिन मैं फ़िलहाल गैलरी से अपने फ़ोटो को चुन लेता हूँ और उसे ही एडिट करता हूँ। तो फ़ोटो को चुन लेना है और उसे क्रॉप के साइज़ में एडजस्ट कर लेना है और आपको क्रॉप करना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ एडवर्टीजमेंट आ गए तो वो तो आना ही है, उसे काट देना है, हटा देना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे बहुत सारे इफेक्ट है, नीचे में बस आपको क्लिक करते जाना है और इफेक्ट चेंज होते चला जाएगा। और आप इसमें बहुत सारे इफेक्ट देख सकते हैं। यहाँ पे कलर स्केच भी है, यहाँ पे आपको इस तरह का ड्राइंग इफेक्ट भी मिल जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों ये एप्लीकेशन बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इस एप्लीकेशन को आप यूज़ कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है सभी एप्लीकेशन का, तो आप इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों इस इस एप्लीकेशन में यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट स्केच भी दिया गया है, तो काफ़ी मज़ेदार है दोस्तों, आप इस तरह के फ़ोटो बना सकते हैं। और इस एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों कंप्यूटर फाइल मैनेजर। एक तरह का एप्लीकेशन है, इसमें किस तरह का आपको कुछ सेटिंग वेटिंग करना नहीं, बस आपको इसे ओपन करना है और सारा का सारा जो इसमें सिस्टम है आपके कंप्यूटर में जैसा होता है उसी की तरह इसमें खुलेगा। आपको सारा फोल्डर कंप्यूटर की तरह दिखेगा, जैसे कंप्यूटर में सी ड्राइव, डी ड्राइव होता है उसी तरह से यहाँ भी ड्राइव्स बने हुए हैं। और इसमें सबसे मुझे खासियत ये लगा कि इसमें एक इंस्टॉल ऐप का भी ऑप्शन दिया गया है, जिसमें आपको एप्लीकेशन जितने भी इंस्टॉल होंगे वो सारे आपको इसमें दिखा देगा। जैसे यहाँ पे वीडियोस दिख रहा है, डाउनलोड्स में जो भी है वो भी दिख रहा है, डॉक्यूमेंट्स में जो फाइल है वो भी दिख रहे हैं। और उसके बाद इंस्टॉल ऐप पे क्लिक करता हूँ तो जितने ऐप्स इंस्टॉल है वो सारे यहाँ पे दिख रहा है। और साथ में आप इस एप्लीकेशन को यहीं से जो करना चाहते हैं इसके साथ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही मज़ेदार एप्लीकेशन है दोस्तों, तो इसको भी अगर आपको अच्छा लगे तो यूज़ ज़रूर कीजिएगा। और ये जो एप्लीकेशन है दोस्तों इसका नाम है पोएट्री ऐप है। तो ये एप्लीकेशन के द्वारा आप किसी तरह का मटका, घड़ा, आप चुक्का जो भी हो बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो बस इसे यूज़ करना भी आसान है, आपको बस ये चलते रहेगा, इसके स्पीड को कम और अधिक कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। और ये घूमते रहेगा और वहाँ पे बस आपको फिंगर को ले जाना है और ले जाने के बाद आप जिधर दबाएंगे वो अपने आप ऑटोमेटिक पतला, मोटा, बड़ा, छोटा सब हो जाएगा। और जैसा डिज़ाइन देना चाहेंगे उसको डिज़ाइन दे सकते हैं। जैसे कि देखिए मैं इसे डिज़ाइन दे रहा हूँ कुछ इस तरह का डिज़ाइन, तो ये डिज़ाइन में आ जा रहा है। तो काफ़ी मज़ा आता है दोस्तों इसको यूज़ करने में, ऐसा लगता है जैसे खुद से मटका बनाया जा रहा है। तो ये देखिए मैंने एक छोटा सा मटका बना दिया है।
और बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों देखने में। इसको सेव करने के लिए आपको बैक निकलना है। बैक निकलने के बाद आपका यहाँ पे सेव हो जाएगा और इस पर क्लिक करके आप इसे शेयर भी कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। शेयर करने के बाद इसमें आपका नाम भी लिखा हुआ रहेगा, क्योंकि जब आप इसमें इंटर होंगे तो आपको यहाँ से फेसबुक से या अपना ईमेल आईडी डाल के यहाँ रजिस्टर होना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पे मेरा नाम raj verma भी यहाँ पे साथ में आ गया है। तो ये एप्लीकेशन है दोस्तों एम Parivahan ऐप, काफ़ी महत्वपूर्ण एप्लीकेशन है दोस्तों। इसमें आप क्या कर सकते हैं, किसी भी गाड़ी का नंबर डाल के उसका पूरा डिटेल निकाल सकते हैं। अगर यहाँ पे जैसे मैंने गाड़ी का नंबर अपना एक चुन लेता हूँ, जो कि मेरे पास मेरे घर में जो गाड़ी है, जो बाइक है, उसका नंबर मैं यहाँ चुन लेता हूँ और उसे सर्च करता हूँ। सर्च करने के बाद देखिए वो गाड़ी का पूरा डिटेल आ जाएगा कि किनके नाम से ये गाड़ी है और पेट्रोल गाड़ी है, कब इसका रजिस्ट्रेशन डेट था और इंश्योरेंस वैलिड कब तक था। तो इस तरह से सारा कुछ इसमें दिख जाएगा। नीचे में देखिए दोस्तों चालान अगर आपका कटा है तो भी यहाँ पे अपलोड रहेगा, रिसेंट चालान जो भी रहेगा तो भी आप यहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं। तो मेरा नो चालान, अभी किस तरह का चालान नहीं कटा है, तो सारा चीज़ यहाँ पर आपको दिख जाएगा जो कुछ भी रहेगा। उसके बाद यहाँ से आप लाइसेंस नंबर भी डालकर, ड्राइविंग लाइसेंस नंबर डालकर भी उसका भी डिटेल निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। और इसके लिए आपको किसी तरह का विशेष यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग नहीं करना, बस किसी का भी नंबर डालिएगा वो दिख जाएगा। और ये पांचवा नंबर का एप्लीकेशन है दोस्तों जिसका नाम है ऑटो रिप्लाई एस एम एस। जब कभी आप बिजी रहते हैं और आपको कोई फ़ोन आता है तो अपने आप उसके उनके पास मैसेज चला जाएगा और आप जो मैसेज लिख दीजिएगा वही मैसेज उनके पास जाएगा। तो ये यूज़ करना भी बहुत आसान है। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करके ओपन करना है और उसके बाद प्लस के साइन पे क्लिक करना है। जैसे ही प्लस के साइन पे आप क्लिक कीजिएगा ऊपर में, तो आपको यहाँ पे पहले प्रोफाइल बनाने के लिए बोला जाएगा। तो कुछ भी जिस तरह का जैसा काम आप कर रहे हो, जिस हिसाब से बिजी हैं वैसा यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल सिर्फ बिजी लिखता हूँ और सबसे नीचे में बिजी का मेरा फोल्डर बन गया, तो उस पर क्लिक करके मैं यहाँ पे रिप्लाई एस एम एस पे कुछ भी आप लिख सकते हैं कि आखिर आपको कोई कॉल करेगा और कॉल करने के बाद आप रिसीव नहीं करते हैं तो उनको क्या मैसेज जाएगा, वो चीज़ें आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल लिख देता हूँ I am busy और इसके बाद इसे ओके कर दूँगा। जब भी कोई मुझे कॉल करेगा और मैं कॉल रिसीव नहीं करूँगा तो उनको ये मैसेज चला जाएगा। और मैसेज का डिफ़ॉल्ट उसे सेट कीजिएगा जो कि आपका मैसेज फ्री है, नहीं तो पैसे वाले भी पैसे भी कट सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये पांचों एप्लीकेशन काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो इसको यूज़ करना चाहिए। यहाँ पे देखिए दोस्तों नीचे में बीजी का जो मैंने बनाया था उसे यहाँ से ऑन कर दिया हूँ, तो उसे ऑन करने के बाद ही ये काम करेगा और जब मन करे आप इसे ऑफ़ कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा मैं बना रखा हूँ पहले, जैसे मैं योगा कर रहा हूँ, ऊपर से नहा रहा हूँ, रनिंग दौड़ने गया हूँ, तो इस सारे चीज़ों को मैं बना सकता हूँ। तो यहाँ पे सभी को आप एक बार में ऑन मत कर दीजिएगा, क्योंकि कोई भी व्यक्ति एक बार में एक ही काम करता है, ऐसा नहीं कि ढेर सारा काम करता है तो फिर वो काम नहीं करेगा। तो एक बार में एक को ऑन कीजिए और उसका मज़ा उठाइए, अपने आप ऑटोमेटिक उनके पास मैसेज चला जाएगा।
तो यही थे दोस्तों ये पांच एप्लीकेशन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। सभी का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो आप वहीं से इन ऐप को इंस्टॉल करके एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए ऐप को लेकर। Thank you, धन्यवाद।